गुड मॉर्निंग बच्चों, क्लास थर्ड, हमारा फोर्थ लेसन चल रहा है कि मैं गांधी बन जाओं एक बच्चा है जो अपनी मां से क्या बोल रहा है कि मां खादी का कुर्ता दे दे, मैं गांधी बन जाओं निकर नहीं दोती पहनूँगा हना ये सब हमने पहले पढ़ा था कि बच्चा मां से बोल रहा है कि मैं क्या बनना चाथा हूँ गांधी बनना चाथा हूँ तो आज हम इसके क्वेस्टन अंच्वर और रिकिस्तान करेंगे तो कब बनाया जाता है दो अक्टूबर को कब बनाया जाता है दो अक्टूबर को मात्मा गांधी जी का जनम दिन दो अक्टूबर को मनाया जाता है सबी को पता है नमबर दो है मात्मा गांधी जी को हम खालिस्तान भी कहते हैं क्या कहते हैं महात्मा गांदी जी को हम और बापू क्या कहते हैं बापू महात्मा गांदी जी को हम बापू भी कहते हैं नमबर तीन है वे बच्चों को बहुत खालिस्तान करते थे, गांदी जी बच्चों को क्या करते थे? प्यार, तो इसमें क्या भरेंगे? प्यार, वे बच्चों को बहुत प्यार करते थे नमबर चार, वे बकरी का पिते थे, क्या पिते थे? दूद तो मात्मा गांधी किसका दूद पिते थे? बकरी का दूद पिते थे वे खालिस्तान चलाते थे, क्या चलाते थे? चर्खा महात्मा गांधी जी चर्खा चलाते थे चर्खा चलाकर वे स्वें वस्तरों का निर्मान करते थे तो वे चर्खा चलाते थे ठीक है आप लोग ऐसे ही साफ साफ शब्दों में अपनी नोटबुक में करोगे Q1 है बालक क्या बनना चाहता है तो हमने पड़ा है कविता में बालक क्या बनना चाता है? बालक महात्मा गांधी बनना चाता है क्या बनना चाहता है बालक महात्मा गंधी जैसा बनना चाहता है महात्मा गंधी बनना चाहता है अगला कुश्चन है बालक कैसी चादर ओडना चाहता है तो बताओ बालक कैसी चादर ओडना चाहता है बालक खादी की चादर ओडना चाहता है बोला था ना कि निकर नहीं दोती पहनूँगा हना खादी की चादर ओड़ूँगा तो बालक ऐसी चादर ओड़ना चाता है जो खादी से बनी हुई हो तो इसका उत्तर क्या होगा कि बालक खादी की चादर ओड़ना चाहता है क्या करना चाहता है बालक खादी की चादर ओड़ना चाहता है क्वेस्टन नमबर तीन है कि बच्चा घांदी की तरह क्या चलाना चाहता है तो गांदी जी क्या चलाते थे चर्खा चलाते थे तो बच्चा भी क्या चलाना चाता है गांदी जी की तरह चर्खा चलाना चाता है तो इसका उत्तर क्या लिखेंगे कि बच्चा गांदी जी की तरह चर्खा चलाना चाता है ठीक है तो ये हमारे question answer complete हुए आप अपनी notebook में शाफ साफ सब्दों में इसे करोगे fill in the blanks के निचे यानि जो हमने tick mark वाले किये थे उसके निचे आप रिकिस्तान फिर question answer करोगे और इसके साथ व्याकरन वाली copy में प्रयायवाची करोगे ठीक है कितने 20 ये काम आप अपनी व्याकरन वाली notebook में करोगे ठीक है और ये किसमे करनी है ये आपको पता ही ये question answer वाली notebook में करते है ठीक है